नमस्कार व्यूअर्स, palko ki chhav season 2 में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न है, जहां पर देखने को मिला कि अब नंदन जैसे ही घर छोड़कर जाने वाला होता है तो वहां पर बड़ी माँ एकदम से बोल उठती है और सुरभि को बोलने लग जाती है कि हम ऐसा कभी नहीं होने देंगे, तुम्हें ऐसा कभी नहीं करने देंगे सुरभि कि तुम अपने अंश के लिए अपने वंश को घर से निकाल रही हो। तो वहाँ पर सब एकदम से चौंक जाते हैं और ज़्यादा दादाजी होते हैं वो भी बड़ी माँ को रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन बड़ी माँ अब की बार दादाजी की बात नहीं सुनते हैं, उनकी बात को भी टाल देती है, बोल देती है कि आज हम चुप नहीं रहने वाले हैं, जो सच है आज वो सबके सामने आकर ही रहेगा। जहां पर वो पूरे परिवार के सामने खोल देती है अंशुमन के रिश्ते का राज, जहां पर परिवार को एक बड़ा झटका लगता है क्योंकि कुछ लोगों को इस बात का पता था लेकिन कुछ लोगों को नहीं पता था। सुरभि अंशुमन को कहीं से उठाकर लेकर आई थी क्योंकि उसके माँ बाप उसे कहीं छोड़कर चले गए थे। तो वहां पर सुरभि अपने बेटे को घर लेकर आई थी, जहां पर उसने अपने बड़े बेटे के रूप में अंशुमन को अपना लिया था। जहां पर यह सच पूरे परिवार से छिपा कर रखा था क्योंकि ये बात सिर्फ जो दादाजी होते हैं मिथिलेश, बड़ी माँ और सुरभि ही जानते थे, लेकिन अब परिवार के सामने आ जाती है सारी सच्चाई, जहां पर अंशुमन पूरी तरह टूट चुका होता है। अंशुमन को लग चुका होता है सबसे बड़ा झटका, जहां पर वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में होता है, अपने कमरे में चला जाता, कुछ चीज़ों को इधर उधर बिखेर रहा होता है, तोड़ रहा होता है, उसके माथे से खून भी निकल जाता है। सुमन वहां पर आ जाती है, अंशुमन को समझाने की काफ़ी ज़्यादा कोशिश करती है लेकिन फिर भी वो समझने को तैयार नहीं होता है। जहाँ पर अपने आप में कुछ ज़्यादा ही गिल्टी फील कर रहा होता है कि मैं इस घर का बेटा नहीं हूँ लेकिन मुझे इतना सारा प्यार मिला है, लेकिन वहाँ पर फिर सोच रहा होता है कि मेरा इस घर से जाना ही ठीक होगा। जहाँ पर अब अंशुमन सुमन के कहने पर भी नहीं रुकता है और चुपके से चला जाता घर छोड़कर। यहाँ पर एक चिट्ठी लिखकर चला जाता है, जहाँ पर वो चिट्ठी लग जाती है सुमन के हाथ, जहाँ पर सुमन जैसे ही चिट्ठी पढ़ती है तो उसके होश उड़ जाते हैं। जहाँ पर परिवार को दिखाती है, परिवार काफ़ी ज़्यादा मायूस हो जाते हैं क्योंकि अब अंशुमन चला जाता है घर छोड़कर और लिख रखा है चिट्ठी में कि कोई भी उसे ढूंढने की कोशिश नहीं करे। तो देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि क्या परिवार वाले पहुंच पाएंगे अंशुमन के पास।